मद्यपर्देश के सिवनी के पेंच टाईगर रिजर्व में इन दिनों मोगली का दोस्त बगहीरा यानि ब्लैक पेंधर लगतार परियटकों के लिए आकृष्ण का केंद्र बना हुआ है लगतार तीसरी बार पेंच टाइगर रिजर्व में ब्लैक पैंथर को देखने के लिए हर दिन बड़ी संख्या में परियाटक पहुच रहे हैं पेंच टाइगर रिजर्व का एक वीडियो सामने आया है जिसमें ब्लैक पैंथर बगीरा सैलानियों को नजर आ रहा है लंबे समय बाद ब्लैक खवासा बफर जोन में परियटकों को बगीरा का दीदार हुआ परियटकों ने ब्लैक पेंथर का वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिया वह इस बार अपने एक साथी जोडिदार के साथ खवासा बफर इलाके में नजर आ रहा था बता दें कि पेंच टाइगर रिजर्व के कोर एरिया के गेट भले ही बारिश के चलते बंद कर दिये कए हैं लेकिन बफर इलाके में सफारी जारी है सैलानी ब्लैक पेंथर को देखने के लिए बड़ी संख्या में यहां पहुँच रहे हैं पेच पार्क के अधिकारियों के मताबिक मादा तेंदुए के साथ साथ तीन शावक भी दिखाई दे रहे हैं इन में से एक शावक तेंदुआ काले रंग का है काला तेंदुआ शावक 27 जुलाई को सबसे पहले दिखाई दिया था 17 सितंबर और 28 नवंबर को भी परियटकों को सफारी के दौरान काला तेंदुआ नजर आया था पिछले साल 27 सितंबर और 28 नवंबर को भी ये काला तेंदुआ नजर आया था